पॉलिसी बाजार पर एक करोड़ रुपए का टर्म लाइफ इंश्योरेंस केवल चार सौ पचास रुपए महीने से शुरू। वाह!
और अब खबर Karnataka से, जहां बेलगावी में आरक्षण देने की मांग को लेकर आज Lingayat समुदाय का विरोध प्रदर्शन हो रहा है। यहां कर्नाटक विधानसभा का शीतकालीन सत्र भी चल रहा है, लिहाजा सुरक्षा को ध्यान में रखकर विधानसभा से कुछ दूरी पर लिंगायतों को सभा करने की इजाजत दी गई है।
शहर के हर कोने में चाक चौबंद सुरक्षा इंतजाम किए गए हैं। आपको बता दें कि ये Lingayat समूह समुदाय का पंचमसाली धड़ा है। Nehal Kidwai है हमारे साथ इस बारे में ज्यादा बात करने के लिए। निहाल, पहला सवाल तो यह है कि यह मांग कितनी पुरानी है और दूसरा, राज्य सरकार उनकी इस मांग को मानने के लिए क्या सक्षम है, क्या कोई प्रावधान है इसका, या फिर चुनाव पास है तो कह दिया जाएगा आरक्षण दे दिया आपको, कोर्ट से फिर वो वापस वहीं पहुंच जाएंगे जहां मौजूद हैं अभी।
देखिए, सबसे पहले ये आपको बता दूं कि लिंगायतों में 102 सब कास्ट है। पंचमसाली तकरीबन 60 से बासठ फीसदी के आसपास है, सब कास्ट का एक समूह है और ये बहुत दिनों से ये मांग कर रहे हैं कि इनको टू ए कैटेगरी में reservation दिया जाए। तो ये मांग बहुत पुरानी है और इसीलिए इनकी नाराजगी भी बढ़ रही है कि जब येदियुरप्पा को इन लोगों ने समर्थन किया तो इस उम्मीद के साथ किया था कि येदियुरप्पा इन्हें टू ए, टू ए कैटेगरी में reservation दे देंगे। अभी लिंगायतों के कुछ उपजातियों को थ्री बी कैटेगरी में, अ, reservation दिया जा रहा है। तो इनका यह कहना है कि अगर टू ए कैटेगरी में दिया जाता है तो पंद्रह फीसदी reservation मिल जाएगा और इससे पंचमसालियों का को बहुत मदद मिलेगी। और थ्री ए कैटेगरी के तहत, के तहत उन्हें सिर्फ पांच फीसदी ही reservation मिल रहा है और इसलिए ये बहुत दिनों से मांग कर रहे हैं। इनकी नाराजगी येदियुरप्पा से है, इनकी नाराजगी मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई से भी है, क्योंकि उनका कहना है कि वो भी Lingayat है लेकिन उन्होंने भी इसकी मा-, मांग नहीं मानी, इन लोगों की मांग नहीं मानी। और इसी बात को लेकर ये हल्ला हंगामा यहाँ पर हो रहा है। विधानसभा का सत्र बेलगावी में है, वहां से जो विधानसभा है पहले वो विधानसभा के सामने प्रदर्शन करना चाहते थे। काफी मान मनोबल के बाद ढाई किलोमीटर दूर, दो से ढाई किलोमीटर दूर उनको एक जगह दी गई है जहां पर यह प्रदर्शन हो रहा है और कई सारे बड़े नेता लिंगायतों के वहां पर होंगे। इन लोगों की ये भी एक मांग है कि मुख्यमंत्री वहां जाएं और जा करके इन लोगों से बातचीत करें। अब से कुछ दिन पहले जब हमने यहाँ पर बात की थी, यहाँ के एक और Lingayat नेता है उनसे, और उनसे ये पूछा कि आखिर ये बहुत पुरानी मांग है और आप लोग इस बारे में क्या कर रहे हैं, तो इन लोगों का कहना है कि राज्य सरकार इसमें सक्षम नहीं है, राज्य सरकार केंद्र को भेजेगी और केंद्र सरकार को इस बारे में जो आयोग है, पिछड़ा वर्ग आयोग, उसको ये तय करना है कि इन्हें reservation दिया जाए या ना दिया जाए। पांच फीसदी reservation अभी लिंगायतों के कुछ उपजातियों को मिल रहा है, इसको बढ़ा के पंद्रह प्रतिशत किया जाए या न किया जाए। तो कुल मिलाकर के लिंगायतों की, जैसा कि मैंने आपको बताया, एक सौ दो उपजातियां हैं, इनमें से कुछ को यहाँ पर थ्री बी कैटेगरी में reservation मिल रहा है, टू ए कैटेगरी की ये मांग कर रहे हैं और एक बहुत बड़ा यहाँ पर एक प्रदर्शन होने जा रहा है बेलगावी में और काफी दिनों से इसका मोबिलाइजेशन चल रहा था, इसकी कोशिश चल रही थी।
जी। जी। हम्म। जी नेहाल, संक्षेप में ये भी बताएं क्योंकि कुछ महीनों दूरी पर ही है Karnataka के विधानसभा के चुनाव, ऐसे में Lingayat जो ये मांग कर रहे हैं आरक्षण की, पांच नहीं पंद्रह फीसद की, ऐसे में किस तरह का प्रभाव पूरे राज्य में नजर आता है? बतौर वोटर वहां पर कैसी छाप छोड़ते हैं Lingayat समुदाय?
देखिए, Lingayat तकरीबन 18 फीसदी के आसपास है और जिस पार्टी के साथ या जिन नेताओं, जिस पार्टी के जिन नेताओं के साथ Lingayat खड़े रहे, कमोबेश उसी की सरकार Karnataka में बनती रही है। पिछले अगर आप छह दशकों का इतिहास देखें तो ऐसे में Lingayat अहम है। लेकिन यहाँ पर इस बार बीजेपी की जो सबसे बड़ी चुनौती खड़ी हो गई है वो ये कि लिंगायतों में कई सारे डिवीजन आपस में इनमें काफी मनमुटाव हो गया है। येडियूरप्पा की, की वजह से बसवराज बोम्मई को मुख्यमंत्री बनाया गया था, वो भी Lingayat है, लेकिन बसवराज बोम्मई और येडियूरप्पा के बीच में कहते हैं पहले ऐसे तालमेल नहीं है, तो वो एक अलग दो, दो ग्रुप बन गए, में बट गए। एक ऐसा ग्रुप है जो पहले से येडियूरप्पा और बसवराज बोम्मई को पसंद नहीं करता था, वो तीसरा ग्रुप है। चौथा ग्रुप एक ऐसा है जो उत्तर Karnataka का है, जिनका यह कहना है, जैसे बसवनगौड़ पाटिल यत्नाल जो इस पंचमशाली का जो ये प्रदर्शन चल रहा है जिसको ये लीड कर रहे हैं, उनका यह कहना है कि उत्तर Karnataka के साथ जहां से सबसे ज्यादा Lingayat विधायक आते हैं उसके साथ अब तक न्याय नहीं हुआ है। हालांकि बसवराज बोम्मई भी उत्तर Karnataka से हैं, लेकिन बहुत बाद में उन्हें मुख्यमंत्री का पद दिया गया और इन लोगों की नाराजगी बसवराज बोम्मई से भी है। तो कुल मिला के ये जो एक आपस में जो Lingayat बढ़ गए हैं, तो ये बीजेपी के लिए एक चिंता की बात है।
जी।
और अभी जिस तरह से धरना प्रदर्शन का सिलसिला शुरू हो रहा है, ये निश्चित तौर पर देखना है कि बीजेपी किस तरह से इस मामले को शांत करती है, क्योंकि चार महीने के बाद यहाँ पर चुनाव है।
हम्म। हम्म।
शुक्रिया नेहाल इस पूरी जानकारी के लिए।